Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. तो इस वीडियो में हम लोग देखेंगे एक इंपॉर्टेंट टॉपिक देखेंगे, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है और हर एक बार यहाँ से क्वेश्चन आता ही है। तो ये टॉपिक आप अच्छे से देखेंगे तो हर एक पॉइंट को, ऐसा कोई पॉइंट नहीं है जो मैं क्लियर नहीं करा दूंगा आपका। तो अच्छे से देखिए Cranial Nerve. तो पहले देखिए क्रेनियल, Cranial Nerve क्या चीज़ होती है। देखिए जैसे घरों में तार नहीं दौड़ी होती है, ऐसे केबल दौड़ा होता है घरों में, लाइट के लिए बिजली आती है ना, उसी प्रकार ब्रेन में, उसी प्रकार दिमाग में ये Cranial Nerve भी होती है। ये काम करती है, अलग-अलग इसके फंक्शन होते हैं Cranial Nerve. तो अब देखिए Cranial Nerve क्या चीज़ होती है। जैसे देखिए यहाँ पे आप cranium, C R A N I U M, cranium, cranium means होता क्या है, क्रेनियम मीन्स ब्रेन होता है भाई। तो ये हम लोग ब्रेन के, इसके अंदर जो हम लोग ब्रेन के अंदर चीज़ें होती हैं, ब्रेन के दिमाग के पीछे Cranial Nerve होती हैं। अब Cranial Nerve कितनी होती हैं, ट्वेल्व पेयर होती हैं। ये सब लिख लीजिए, ट्वेल्व पेयर्स Cranial Nerve होती हैं। अगर पूछा जाएगा पेयर में, जोड़े में कितनी होती हैं, तो बारह पेयर होती हैं। अगर नंबर में पूछा जाएगा तो आप लिखेंगे चौबीस, क्योंकि एक पेयर में तो दो होती है ना, तो चौबीस इन नंबर में अगर पूछा जाएगा तो आप लगाएंगे चौबीस। अब ये Cranial Nerve की बात हो रही है, Cranial Nerve बारह पेयर होती है, पेयर में पूछा जाएगा बारह लगाएंगे, नंबर में पूछा जाएगा तो चौबीस लगाएंगे। ये चीज़ हो गया। ये सभी क्वेश्चन पूछे गए हैं, जितने क्वेश्चन वर्ड बोले जा रहे हैं ऑब्जेक्टिव type क्वेश्चन में, एग्जाम में, अलग-अलग एंट्रेंस एग्जाम में सभी क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो ये चीज़ हो गया। अब जो Cranial Nerve होती है ना, ये अलग-अलग type की होती हैं, क्योंकि कुछ Cranial Nerve होती हैं जो मान लीजिए हम लोग का हाथ है, पैर है, जो पेरीफेरी आर्गन है, जैसे मान लीजिए पैर है, अब ये पैर है, अब इस पैर में मान लीजिए आप कहीं पे जा रहे हैं, ठंडी का सीज़न है, ठंडा वाला सीज़न है, आप मान लीजिए बैठ के अलाव सेक रहे हैं, अब आपका पैर जो है आग में थोड़ा सा लग गया, आग में लग गया, कहीं जल गया थोड़ा सा, तो ये अब पैर आपका मान लीजिए जल गया थोड़ा सा, तो पैर को तो आप यहाँ कोई चीज़ रखा है, आग रखी है, अब इस आग से आपका पैर यहाँ, ये पैर जाके इसमें छू गया, तो अब पैर को तो ऐसा नहीं है कि आप छू इसमें छुआएगा तो पैर को ऐसे ही रखे रहेंगे, पैर एकदम ऐसे रहेगा तो जल जाएगा भाई। जैसे पैर इसमें आग में टच होता है ना, पैर को तुरंत में हम लोग मूव कर लेते हैं, मतलब पीछे खींच लेते हैं। तो कुछ ऐसी है ना, कुछ सेंसरी आर्गन होते हैं, मोटर नर्व होती है, कुछ सेंसरी नर्व होती है, जो ये तुरंत यहाँ से जैसे आग में छुआ पैर तुरंत ब्रेन में जाती है, फिर ब्रेन कहती है भाई हटा इसको, पैर को थोड़ा पीछे खींच। तो एक होती है ले जाती है और एक होती है लेके आती है। क्या चीज़ सेंस, सेंस करते हैं जो चीज़, तो वो अलग-अलग चीज़ें होती हैं। तो आप अच्छे से सब कुछ नोट कर सकते हैं और सब कुछ समझ सकते हैं। तो देखिए अब इसी में जो ये बारह पेयर है ना, कुछ इसमें ऐसी हैं कि जो सेंसरी आर्गन होती हैं, सेंसरी नर्व होती हैं, सेंसरी नर्व होती हैं, S E N S O R Y, sensory nerve होती हैं, कुछ कुछ सेंसरी नर्व होती हैं और कुछ मोटर भी नर्व होती हैं। Motor nerve M O T O R motor nerve होती हैं। मोटर नर्व को यहीं पे आप लिख सकते हैं, मोटर नर्व को इफरेंट नर्व बोलते हैं, E double F E R E N T लिख लीजिए सब, इफरेंट नर्व बोलते हैं। और यहीं पे सेंसरी नर्व की बात किया जाएगा तो सेंसरी नर्व को एफेरेंट बोलते हैं, A double F E R E N T. भाई यहाँ पे देखिए इफरेंट है, इफरेंट का मतलब क्या होता है, ये इफरेंट का मतलब होता है कि ये ब्रेन से लेके आएंगी, ब्रेन से सूचना लेके आएंगी पेरीफेरी आर्गन तक। जब आग में जलेगा तो पैर आपको रिमूव करेंगे ना, पहले सेंसरी लेके जाएगा कि पैर से तुरंत वहाँ पे आग में टच हुआ तो ये सेंसरी आर्गन, सेंसरी नर्व क्या करती हैं, तुरंत सूचना लेके जाती हैं ब्रेन तक। और मोटर नर्व क्या करेगा, तुरंत फिर ये सूचना वहाँ से लेके गया, फिर ब्रेन कहेगा हटा हटा ले भाई पैर, फिर ये मोटर नर्व क्या कहेगी, मोटर नर्व ब्रेन से लेके आएगी। तो आप लिख लीजिए मोटर नर्व, मोटर नर्व लिख लीजिए। मोटर नर्व क्या करती है, मोटर नर्व जो करती है ये इंफॉर्मेशन को कैरी करती है, कैरी इंफॉर्मेशन, कैरी इंफॉर्मेशन लिख लीजिए। कैरी इंफॉर्मेशन को क्या करती है, इंफॉर्मेशन को कैरी करती है फ्रॉम कहाँ से, ए, ए, ये brain to brain to brain to the periphery organ लिख लीजिए, periphery organ, P E R I peri, P H E R Y periphery organ. तो ये देखिए ये आप लिख सकते हैं, ये ब्रेन से लेके आएगी सूचना कहाँ पर, पेरीफेरी आर्गन पे। और वहीं पे जो सेंसरी नर्व था उसको हम लोग एफेरेंट बोलते थे। सेंसरी नर्व क्या करती है, यहाँ पे लिख लीजिए, ये पेरीफेरी से कहाँ पे लेके जाएगी, पेरीफेरी से ये लेके जाएगी टू ब्रेन तक लेके जाएगी। तो ये चीज़ आप लिख लेंगे, ये पूरा एकदम अच्छे से कवर करेंगे। अभी हर एक पॉइंट को हम लोग समझेंगे, इसके बाद भविष्य में Cranial Nerve में कोई प्रॉब्लम होने वाली नहीं है। अगर क्वेश्चन आएंगे तो सिंपल क्वेश्चन आपके सही होने चाहिए। देखिए Cranial Nerve क्या होती है, पहले चीज़ें आप एकदम अच्छे से पकड़िए, हर एक पॉइंट को, हर एक कंसेप्ट को। तो यहाँ देखिए Cranial Nerve, Cranial Nerve जो होती है, नर्व के ट्वेल्व पेयर्स होते हैं। तो देखिए Cranial Nerve समझ लीजिए। अभी देखिए हम लोग Cranial Nerve ये जो आपके ट्वेल्व पेयर है ना, अभी हर एक पेयर को आपको अच्छे से बताएंगे और हर एक पेयर का कुछ ना कुछ फंक्शन होता है भाई। देखिए यहाँ पे हर एक पॉइंट पहले समझिए। Cranial nerves, Cranial Nerve के बारह पेयर्स होते हैं और ये आपके ब्रेन के पीछे प्रेजेंट होते हैं। इतनी चीज़ पता चल गई। एक क्वेश्चन यहाँ से बनता है, क्वेश्चन डायरेक्ट पूछता है कि Cranial Nerve कितनी जोड़ी होती है, तो बारह पेयर। एक क्वेश्चन यहाँ से हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, Cranial Nerve आपके ब्रेन देखिए दिमाग को, फेस चेहरे को, नेक गर्दन को और टॉर्सो को इलेक्ट्रिकल सिग्नल भेजती हैं। तो हाँ सही बात है, Cranial Nerve जो होती हैं ये ब्रेन, फेस, नेक हो गया, इनको क्या करती हैं, इलेक्ट्रिकल सिग्नल भेजती हैं। फिर यहाँ पे देखिए Cranial Nerve टेस्ट हो गया, स्मेल हो गया, हियर्स हो गया, सुनने में, सेंसेशन फील करने में मदद करती हैं। सही बात है। तो ये देखिए यहाँ पे हम लोग बात किए थे, यहाँ Cranial Nerve आपके brain, face, mask, torso electrical signal को भेजते हैं। Cranial Nerve ऐसी भी होती हैं जो टेस्ट, स्वाद को टेस्ट में लेने में, सूंघने में, सुनने में, सेंसेशन फील करने में भी हेल्प करती हैं। ये फेशियल एक्सप्रेशन में, जैसे देखिए फेशियल जो फेस होता है हमको चेंज नहीं करते हैं, फेशियल एक्सप्रेशन कोई चीज़ देख लेते हैं तो एक्सप्रेशन चेंज करते हैं। आई ब्लिंकिंग, आँख को बंद करने में और टंग मूवमेंट में जो जीभ होती है उसको मूवमेंट कराने में भी हेल्प करती हैं। तो ये Cranial Nerve काफ़ी चीज़ें हेल्प करती हैं। भाई ब्रेन में जब ब्रेन में कोई प्रॉब्लम होती है ना, मान लीजिए वहाँ पे ब्लड सर्कुलेशन नहीं हुआ तो Cranial Nerve जब डैमेज हो जाती हैं तो कहते हैं ना कि पैरालिसिस उनको हो गया, उनको फालिज मार दिया, तो यही Cranial Nerve भी डैमेज होती है वहाँ पर। Cranial Nerve डैमेज हो गया, ब्रेन का कोई पार्ट होता है, ब्रेन के अलग अलग पार्ट में ये Cranial Nerve होती हैं। ऐसा नहीं है कि ब्रेन के एक ही पार्ट में सभी Cranial Nerve हैं, टेम्पोरल में, फ्रंटल में, सभी ऐसे हैं। देखिए Cranial Nerve ब्रेन के बैक साइड से स्टार्ट होते हैं और nervous system में import role play, important role play करते हैं। हाँ तो Cranial Nerve जो होती है बैक साइड में होती है, लेकिन nervous system जो होता है वहाँ पे इम्पॉर्टेंट प्ले रोल करती हैं। अब देखिए जैसे जब हम लोग nervous system का क्लासिफिकेशन किए थे, ये nervous system का, तो nervous system का क्लासिफिकेशन कैसे किए थे, मैंने बताया था, वीडियो बनी थी ना Cranial Nerve के ऊपर। जब nervous system को डिवाइड किया गया था तो ये C N S, C N S में डिवाइड किया जाता है। किस में डिवाइड करते हैं, ये देखिए C N S, C N S में डिवाइड करते हैं और यहाँ पे पी एन एस में डिवाइड करते हैं। तो हम लोग ये पी एन एस के Cranial Nerve पी एन एस के अंतर्गत ही तो आती है। सोमैटिक सेंसरी नर्व और मोटर सेंसरी नर्व ये पी एन एस के अंतर्गत आते हैं। और सेंट्रल nervous system के अंदर तो ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड ओनली आते हैं, ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड ही आते हैं। तो ये सब क्वेश्चन पूछे गए हैं। सी एन एस के अंतर्गत क्या आते हैं, ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड हम पढ़ते हैं, और पी एन एस के अंतर्गत हम लोग nervous system की पार्ट पढ़ते हैं, सोमैटिक nervous system पढ़ते हैं, सोमैटिक सेंसरी नर्व पढ़ते हैं, विसरल सेंसरी नर्व पढ़ते हैं, विसरल मोटर नर्व पढ़ते हैं। तो ये सब चीज़ें पढ़ते हैं। अब यहाँ पे देखिए कुछ चीज़ें हिंदी, हिंदी वाले स्टूडेंट हैं भाई यूपी बोर्ड के, तो ये तो इंग्लिश पढ़ेंगे ही नहीं, ऐसा लगता है कि इंग्लिश उनको काटती है, तो इंग्लिश पढ़नी पड़ेगी भाई। अगर आप तैयारी कर रहे हैं बीएससी नर्सिंग, पैरामेडिकल, NEET की तैयारी कर रहे हैं तो आपको इंग्लिश तो ज़बरदस्त आनी चाहिए, और वो बोलने वाला नहीं आना चाहिए, किताबी ज्ञान आना चाहिए, जो किताब में लिखा रहता है इंग्लिश वो चीज़ समझनी चाहिए। भाई मैं भी यूपी बोर्ड से था, मेहनत किया इंग्लिश को समझने में, अब तो समझ लेता हूँ, एकदम हंड्रेड परसेंट नहीं लेकिन समझ लेता हूँ।
जितने से काम हो जाए। कपाल तंत्रिकाएं, कपाल तंत्रिकाएं किसको बोलते हैं? Cranial nerve को। ये बारह तंत्रिकाओं का एक, बारह तंत्रिकाओं का एक समूह है जो मस्तिष्क में उत्पन्न होती हैं। प्रत्येक तंत्रिका का एक अलग कार्य होता है जो संवेदना गति के लिए जिम्मेदार होती हैं। इनमें देखिए, इनमें इनमें घ्राण तंत्रिका शामिल है जो गंध का पता लगाने के लिए आवश्यक है, और ऑप्टिक तंत्रिका जो किसी व्यक्ति को देखने में सक्षम बनाती हैं। तो आई मूवमेंट बोला था, आई मूवमेंट, टंग मूवमेंट, ये सब जिम्मेदार होती हैं। कपाल तंत्रिकाओं के कार्य संवेदी, मोटर या दोनों होते हैं। कुछ देखिए, कुछ सेंसरी नर्व होती हैं, कुछ क्रे सेंसरी नर्व, कुछ मोटर नर्व होती हैं, कुछ मिक्स्ड नर्व होती हैं। अभी सब हम बात करेंगे। संवेदी कंपाल तंत्रिकाओं व्यक्ति को देखने, सूंघने और सुनने में मदद करती हैं। देखिए, सूंघने में भी, सुनने में भी मदद करती हैं। इसके विपरीत मोटर कपाल तंत्रिकाएं सिर और गर्दन में मांसपेशियों की हरकतों को नियंत्रित करती हैं। जो ये देखिए, ये क्या करती हैं, सिर में, ये गर्दन में जो मांसपेशियां होती हैं, फेस पे जो मांसपेशियां होती हैं, चेहरे में, उसको ये सब हेल्प करती हैं। प्रत्येक तंत्रिका का एक नाम होता है जो उसके कार्य को दर्शाता है और मस्तिष्क में उसके स्थान के अनुसार एक संख्या होती है। वैज्ञानिक मस्तिष्क में कपाल तंत्रिकाओं को लेबल करने के लिए एक से लेके बारह तक रोमन अंकों का उपयोग करते हैं। तो ये भी क्वेश्चन पूछा गया है कि Cranial Nerve को प्रेजेंट करने के लिए कौन सा अंक यूज किया जाता है, तो रोमन अंक। रोमन अंक ऐसे लिखे जाते हैं, वन टू थ्री, और फिर उसके बाद फोर्थ लिखा जाता है, फाइव लिखा जाता है, सिक्स लिखा जाता है, सेवन्थ लिखा जाता है, एट्थ लिखा जाता है, ऐसे लिखे जाते हैं। एट्थ हो गया, फिर ये नाइन्थ हो गया, ये टेंथ हो गया, ये अलेवेंथ हो गया, ये आपका ट्वेल्थ हो गया। तो ट्वेल्थ पेयर टोटल हैं। तो ये रोमन अंक होते हैं। ऐसे नहीं लिखा जाता है एक दो तीन चार पाँच, ऐसे नहीं लिखे जाते हैं भाई। नेक्स्ट में देखिए बारह Cranial Nerve में शामिल हैं। ये देखिए यहाँ पे बारह जो हैं, ये बारह के नाम लिखे गए हैं। घ्राण संबंधी तंत्रिका, नेत्र संबंधी, ये देखिए आक्लोमेटर हो गया, ये देखिए ट्रोकेलियर हो गया, ये त्रिधारा तंत्रिका, अपवर्तन तंत्रिका, चेहरे की नस तंत्रिका होती हैं, वेस्टिबुलो कोक्लियर है, ग्लोसोफेरेंजियल है, vagus nerve है, फिर उसके बाद सहायक तंत्रिका है, hypoglossal तंत्रिका है। तो ये टोटल ट्वेल्व पेयर आपकी Cranial Nerve हैं जो आपको मैंने नाम बता दिया। अभी इंग्लिश में जब बताएंगे तब जोरदार बताएंगे। यहाँ पे देखिए कुछ इंट्रोडक्शन इंग्लिश में कुछ हम लोग Cranial Nerve के बारे में पढ़ लेते हैं। इंग्लिश में अच्छे से पूरी कंप्लीट समझ में आती हैं। देखिए twelve pair of cranial nerve, बारह पेयर Cranial Nerve होती हैं। एराइज कहाँ से निकलती हैं? फ्रॉम द ब्रेन से, ब्रेन के अंदर से निकलती हैं, क्रेनियल कैविटी से। एंड पास, और ये फिर जाती हैं कहाँ पे? थ्रू वेरियस Foramina in the bones, bones में जाती हैं, जो फोरामिना होता है ऑफ द क्रेनियम, क्रेनियम में जो होती हैं, ब्रेन में होती हैं, वहाँ से निकल के जाती हैं, अलग अलग जगह जाती हैं। ये देखिए डिवाइड्स इनटू थ्री फंक्शन, ये देखिए ये इंपॉर्टेंट है। Cranial nerve जो होती हैं, पूछा जाता है कि कितने इनके फंक्शन होते हैं, तो तीन फंक्शन होते हैं। Cranial nerve का फर्स्ट फंक्शन सेंसरी फंक्शन होती है, सेंसरी नर्व होती हैं। ये तीन type में डिवाइड की जाती हैं Cranial nerve. Cranial nerve के डिवाइड किए जाते हैं तीन में, sensory nerve, motor nerve and mixed nerve. अब ये जो बारह पेयर है ना, इसी में ये सब डिवाइड की गई हैं बारह पेयर में। अब कुछ पेयर होती हैं वो सेंसरी होंगी, कुछ होंगी मोटर होंगी, कुछ होंगी मिक्स्ड नर्व होंगे। और हर एक का ये जो बारह पेयर है ना, सबका नंबर है, एक नंबर पे कुछ है, कुछ दो नंबर पे, कुछ तीन नंबर पे, कुछ चार पाँच छः, ऐसे उनका नंबर है, फिक्स नंबर है, उसी नंबर पे वो रहती हैं। तो देखिए जैसे यहाँ पे बात किया जाए कि सेंसरी नर्व कौन सी होती हैं, तो आप लिख सकते हैं भाई, ये देखिए ये यहीं पे आप लिखा दे रहे हैं सेंसरी नर्व, ऐसे आप तीर मार के और सेंसरी नर्व लिख सकते हैं। नोट्स बना लीजिए, नोट्स ही इंपॉर्टेंट है, नोट्स से ही रिवाइज कर पाएंगे, नहीं तो फिर चीज़ें भूल जाती हैं और चीज़ें हो नहीं पाती हैं, फिर भूल जाती हैं तो भूली ही पड़ी रह जाती हैं। तो यहाँ पे लिख लीजिए प्योर सेंसरी नर्व लिख लीजिए या सेंसरी नर्व लिख लीजिए, ऐसे लिख सकते हैं। क्वेश्चन पूछा जाता है प्योर सेंसरी नर्व बताइए, या फिर सेंसरी नर्व पूछा जाता है। Pure sensory P U R E, pure sensory N E R V E, pure sensory nerve बताइए कितनी होती हैं। तो प्योर सेंसरी नर्व एक सौ अट्ठाईस होती हैं, ये आप लिख लीजिए एक सौ अट्ठाईस। एक सौ अट्ठाईस का मतलब होता है जो एक से लेके बारह तक नंबर है ना, पहली वाली नंबर, दूसरी वाली नंबर और आठवीं नंबर है, तो इसमें तीन है टोटल। अगर नंबर की बात किया जाए तो टोटल सिक्स हो जाएंगी। अगर पेयर में बात किया जाएगा तो तीन पेयर हैं। तीन पेयर जो होती हैं वो क्या होती हैं, सेंसरी नर्व होती हैं। अगर ऐसे क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि सेंसरी नर्व नंबर कितने होते हैं तो सिक्स होते हैं भाई। तो ये ट्वेल्व पेयर में क्यों है, जोड़े में क्यों नहीं? जैसे देखिए ह्यूमन का बॉडी, जो हम लोग की बॉडी है, ये आ, आ, ऐसे हॉरिजॉन्टल जब डिवाइड करेंगे, ऐसे हॉरिजॉन्टल नहीं वर्टिकल, तो ये अलग अलग ऐसे ऐसे हाफ हाफ पार्ट में बटेगी ना। तो इधर भी चाहिए चेहरा, जैसे मान लीजिए हम लोग का चेहरा है तो ये हाफ में, तो नाक के इधर आधा है, नाक के इधर आधा है, तो Cranial nerve इधर आएंगे तो इधर आएंगे, तो उस हिसाब से ये है ना। तो एक सौ अट्ठाईस याद कर लीजिए कि एक नंबर, दो नंबर और आठ नंबर कौन सी नर्व होती हैं, सेंसरी नर्व होती हैं। अब यहीं पे अगर मोटर नर्व की बात किया जाए, मोटर नर्व्स या प्योर मोटर नर्व्स लिख लीजिए, P P U R E, pure motor nerves कौन सी होती हैं, तो प्योर मोटर नर्व्स की बात कर लीजिए तीन सौ छियालीस बटे ग्यारह बारह लिख लीजिए, ये मैंने काफ़ी बार बता चुका हूँ, तीन सौ छियालीस बटे ग्यारह बारह ऐसे लिख लीजिए, ग्यारह बारह लिख लीजिए। तीन नंबर, चार नंबर, छः नंबर, ग्यारह नंबर और बारह नंबर क्या होती हैं, ये पेवर, पेवर मोटर नर्व्स होती हैं। अच्छे से लिख लीजिए, तीन सौ छियालीस, तीन नंबर, चार नंबर, छः नंबर और ग्यारह नंबर, बारह नंबर, ये प्योर मोटर नर्व्स होती हैं।
और फिर होती हैं कुछ, एक होती है ये देखिए मिक्स्ड नर्व होती हैं, ये मिक्स्ड नर्व लिख लीजिए कि मिक्स्ड नर्व कितनी होती हैं, तो मिक्स्ड नर्व लिख लीजिए, पसंद लिख लीजिए, एक ट्रिक ऐसे याद कर लीजिए, प स न द, पसंद, पा से पाँच लिख लीजिए, पाँच नंबर, फिर उसके बाद पाँच और सात से सात लिख लीजिए, सात नंबर, फिर उसके बाद ना से कितना लिख लीजिए, नौ नंबर लिख लीजिए, पाँच सात नौ और, और दा से दस लिख लीजिए। तो ये देखिए ऐसे बोलिए पसंद, पसंद बोल नहीं रहे हैं, पाँच सात नौ दस, ये पाँच नंबर, सात नंबर Cranial Nerve, नौ नंबर की Cranial Nerve और दस नंबर की Cranial Nerve कैसी नर्व होती हैं, ये मोटर मिक्स्ड Cranial Nerve होती हैं। मिक्स्ड का मतलब होता है वो सेंसरी भी वर्क करेंगी और मोटर भी वर्क करेंगी। तो ये तीनों आप अच्छे से नोट कर लिए होंगे और अच्छे से समझ गए होंगे। एक क्वेश्चन यहीं पे और पूछता है, यहीं पर एक क्वेश्चन और आपको करा देते हैं, बार बार एक क्वेश्चन ये भी पूछता है, एन एमनियोट्स पूछता है, एन एमनियोट्स, एन एमनियोट्स पूछता है। एन एमनियोट्स का मतलब होता है और एमनियोट्स का मतलब होता है, ये एन एमनियोट्स का मतलब होता है। एन एमनियोट्स, एमनियोट्स जो होते हैं उच्च कशेरुकी बोलते हैं, जो वर्टिब्री होती हैं वो बोलते हैं, और ये लोअर वाले होते हैं एन एमनियोट्स। तो लोअर ये पूछता है कौन सी ऐसा जीव है जिसमें Cranial Nerve की संख्या बारह पेयर होती है, किसी किसी में टेन पेयर होती है। तो एन एमनियोट्स में अगर Cranial Nerve की संख्या पूछा जाएगा तो आप लगाएंगे कितना, टेन पेयर्स Cranial Nerve इनमें होती है, बारह पेयर नहीं होती है। और अगर एमनियोट्स में पूछा जाएगा तो यहाँ पे तो बारह पेयर्स होती है जिसमें हम लोग आते हैं एमनियोट्स, क्योंकि उच्च कशेरुकी वर्टिब्री में हम लोग आते हैं ना। जैसे इसमें हो गया, लिख लीजिए एमनियोट्स के एग्जाम्पल लिख लीजिए तभी तो मज़ा आएगा। आर ए एम लिख लीजिए, आर ए एम, आर से क्या हो जाएगा, आर से हो जाएगा रेप्टाइल लिख लीजिए, रेप्टाइल हो गया, R E P T I L E reptile हो गया। ए से क्या हो गया, ए से आपका रेप्टाइल, आर ए एम, ए से आपका एबीज हो जाएगा, एबीज का मतलब बर्ड होता है तो बर्ड लिख लीजिए। फिर एम से क्या लिखेंगे, मैमल्स लिख लीजिए, M A double M A L S लिख लीजिए, मैमल्स लिख लीजिए। फिर उसके बाद एन एमनियोट्स में जब लिखेंगे ना, एन एमनियोट्स में जब लिखेंगे फिर क्या लिखेंगे, एन एमनियोट्स में जब लिखेंगे इसके एग्जाम्पल हो जाते हैं, इसके एग्जाम्पल आप लोग लिख लीजिए। फिश हो गया, जो अंडे अपना अंडे बच्चे जो पानी में देते हैं, फिश हो गया। एम्फीबिया हो गया, एम्फीबिया मतलब मेढक जो होते हैं, एम्फीबियंस हो गए, तो ये आप लिख लीजिए। फिश हो गया, एम्फीबियंस हो गया, इसमें Cranial Nerve जो होती हैं टेन पेयर्स होती हैं। ये भी क्वेश्चन डायरेक्ट पूछा जाता है कि ऐसे पूछ लिया जाता है कि मछली में Cranial Nerve कितनी जोड़ी होती हैं, टेन पेयर्स। ऐसे पूछ लेता है कि एम्फीबियंस जो मेढक होते हैं उसमें Cranial Nerve कितनी होती हैं, टेन पेयर्स होता है। तो ऐसे एक मान लीजिए एक क्वेश्चन बना दें हम, तो आप लगा पाएंगे कि नहीं Cranial Nerve इनमें चार ऑप्शन है। Following the question in the cranial nerve ten pairs, cranial nerve ten pairs कितने किसमें होगा? फर्स्ट ऑप्शन में आपका दे देगा, फर्स्ट ऑप्शन में आपका क्या दे देगा? फर्स्ट ऑप्शन में आपका रेप्टाइल दे देगा, बी ऑप्शन में आपका दे देगा बर्ड दे देगा, सी ऑप्शन आपका दे देगा क्या देगा? मैमल्स दे देगा, डी ऑप्शन क्या दे देगा? आपका फिश दे देगा। तो आप कौन सा ऑप्शन लगाएंगे? टेन पेयर Cranial Nerve. तो ऐसे क्वेश्चन पूछे पूछ सकता है और पूछा गया है क्वेश्चन, तो ये आप अच्छे से नोट कर लिए होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन ये देखिए, यहाँ पे जो ट्वेल्व पेयर आपकी cranial nerves होती हैं वो आपको याद होनी चाहिए। Cranial nerves पूछे जाते हैं। तो जैसे ये देखिए, फर्स्ट Cranial Nerve आपका ऑल्फैक्टरी नर्व होती है। ऑल्फैक्टरी मीन्स मैं आपको बता दे रहा हूँ, ऑल्फैक्टरी मीन्स मतलब ऐसे याद करने की ट्रिक है। ऑल्फैक्टरी मीन्स क्या होता है? ऑल्फैक्टरी, ऑप्टिक और ऑक्यूलोमोटर। ऑक्यूलोमोटर का फंक्शन होता है ये आँख के मूवमेंट को संभालती हैं, ये optic nerve देखने में हेल्प करती हैं और ऑल्फैक्टरी सूंघने में हेल्प करती हैं। मान लीजिए कोई चीज़ आपके घर में बन रहा है तो पहले तो हम देखते नहीं ना, पहले नाक में आती है हम लोग सूंघ लेते हैं, तो इसको फर्स्ट पे रखेंगे सूंघने वाली, फिर उसके बाद महक आती है फिर उसको देखते हैं भाई, तो वो सेकेंड नंबर पे कर दीजिए। फिर उसके बाद ऑक्यूलोमोटर, फिर आँख को हम लोग और ज़्यादा खोलते हैं जिस हिसाब से कोई चीज़ महक रहा होता बना होता है, तो ये मूवमेंट में हेल्प करती है, तो ये तीन नंबर पे कर लीजिए। तो ये देखिए उसका ट्रिक, अगर आपको ये ट्रिक याद करना है तो मैं तो ऐसे ही याद किया था, ओ ऐसे याद किया था, ओ ओ ओ, तीन ओ लिख लेते हैं, फिर एक टी लिख लेते हैं, एक टी आर आई लिख लेते हैं, फिर उसके बाद ए एफ लिख लेते हैं, ए एफ लिख लेते हैं, फिर बी एस एच लिख लेते हैं, O O T T R I A F A F A G, A F A G B S H, एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर, चार नंबर, पाँच नंबर, पाँच नंबर, छः नंबर, सात नंबर, आठ नंबर, नौ नंबर, दस नंबर, ग्यारह नंबर, बारह नंबर। ये टोटल बारह पेयर Cranial Nerve याद करने की ट्रिक है। ओ ऐसे तीन पार्ट में कर लीजिए, O O O T T R I A F A G, A F A G साथ में याद करिए, A F A G B S H, O O O T T R I A F A G B S H, यही बारह पेयर्स Cranial Nerve हो जाती हैं। तो यहाँ पे देखिए अब ओ ओ ओ, फिर टी हो गया, ट्रोकेलियर हो गया, फिर ट्राइजेमिनल हो गया, ट्राइजेमिनल हो गया, एब्डुसेंस हो गया, फेशियल हो गया, वेस्टी, ये देखिए वेस्टिबुलो कॉक्लियर हो गया, वेस्टिबुलो कॉक्लियर ये देख लीजिए, वेस्टिबुलो कॉक्लियर कितने नंबर की है, आठ नंबर की है। वेस्टिबुलो कॉक्लियर को ऑडिटरी पहले बोला जाता था, अब इसको चेंज करके वेस्टिबुलर कर दिया गया। पहले A U D I T O R Y पहले बोला जाता था। फिर उसके बाद ये देखिए ग्लोसोफेरेंजियल हो गया, ग्लोसोफेरेंजियल के बाद vagus nerve हो गई, vagus nerve के बाद एसेसरी नर्व हो गई, और ये एसेसरी नर्व को स्पाइनल एसेसरी कभी-कभी बोलते हैं, कभी-कभी एसेसरी बोल देते हैं।
अब एसेसरी नर्व हो गई और ये हाइपोग्लोसल, लास्ट वाली हाइपोग्लोसल कौन सी नर्व है भाई? ये भी मोटर नर्व है। एसेसरी नर्व कौन सी है? ये भी मोटर नर्व है। अभी मैंने बताया था ना मोटर नर्व कौन सी होती है, तीन सौ छियालीस बटे ग्यारह बारह। तो तीन सौ छियालीस बटे ग्यारह बारह, ये ग्यारह ये बारह नंबर, ग्यारह नंबर दोनों मोटर नर्व होती हैं। और ये vagus nerve, vagus nerve तो मिक्स्ड नर्व होती है ना, पसंद वाली होती हैं, पसंद दस आता है इसमें ना, तो ऐसे याद करेंगे। नौ नंबर कौन सी होती है भाई? ग्लोसोफेरेंजियल कौन सी होती है? ये भी तो vagus nerve पसंद, पसंद में नौ आता है ना, तो ये भी तो कौन सी मिक्स्ड नर्व होती हैं, मिक्स्ड वाली होती हैं। आठ नंबर कौन सी होती है भाई? आठ नंबर में मैंने बताया था क्या होती है, सेंसरी नर्व होती है। सेंसरी नर्व में क्या बताया था? सेंसरी नर्व में बताया था एक सौ अट्ठाईस, एक सौ अट्ठाईस बताया था, तो आठ नंबर में सेंसरी नर्व तो होती हैं। तो डायरेक्ट ऐसे क्वेश्चन पूछता है, vagus nerve कौन सी नर्व होती हैं? vagus nerve मोटर नर्व होती हैं, ये ऐसे ही डायरेक्ट पूछ लेता है ना। तो ऐसे भी आप लोग याद करेंगे जब वो ट्रिक पता रहेगा ना कि एक सौ अट्ठाईस, तीन सौ छियालीस बटे ग्यारह पसंद, तो आप वो तुरंत लगा पाएंगे। नेक्स्ट में यहाँ पे देखिए, और ये भी तो पता होना चाहिए ना कि कौन सी बारह नंबर पे है, कौन सी दस नंबर पे है, ये पूरा टोटल आपको कंसेप्ट और ट्रिक पता रहेगा जो अभी मैंने बताया याद करने की ट्रिक, तभी तो आप जान पाएंगे कि आठ नंबर पे कौन सी होती है, उसका नाम तभी तो पता चलेगा। तो ये चीज़ हो जाएगी। और फंक्शन, हाँ Cranial Nerve के फंक्शन थोड़ा सा देख लेते हैं कि Cranial Nerve होती है लेकिन उसके काम क्या होते हैं भाई। Cranial Nerve दिमाग में, ब्रेन में तो ऐसे तो नहीं है ना कि Cranial Nerve ऐसे ही फालतू में वहाँ पे है, कुछ उसके रीजन है, कुछ उसके फंक्शन है। जैसे देखिए, cranial nerve play an role in controlling your sensations and motors skill. Cranial nerve का मेन रोल, प्ले रोल होता है जो कंट्रोल करता है। कंट्रोल क्या करता है? आपके सेंसेशंस में और मोटर्स स्किल में। सही बात है, सेंसरी नर्व सेंसेशन में हेल्प करेगी और मोटर नर्व मोटर स्किल में काम करेगी। देखिए मोटर नर्व जो होती हैं, जो मैंने बताया था, मोटर नर्व कितना बताया था? मोटर नर्व मैंने बताया था तीन सौ छियालीस बटे ग्यारह बारह बताया था भाई, ग्यारह, तीन नंबर, चार नंबर, छः नंबर, ग्यारह नंबर, बारह नंबर। ये motor nerve play role in controlling your facial, चेहरे को, चेहरे की मसल्स को एंड ग्लैंड को ये क्या करती हैं, कंट्रोल करती हैं। और ये देखिए कुछ Cranial Nerve जो होती हैं मिक्स नर्व होती हैं, ये तो कुछ Cranial Nerve जो होती हैं बोथ काम करती हैं, सेंसरी का भी काम करती हैं और मोटर का भी काम करती हैं। वो कौन सी होती हैं नर्व? वो मिक्स्ड नर्व होती हैं। मिक्स्ड नर्व मैंने पसंद बताया था, पाँच नंबर बताया था, सात नंबर बताया था, नौ नंबर बताया था और दस नंबर बताया था, पसंद बताया था। तो ये देख लेंगे फंक्शन ऑफ सेंसरी नर्व। अब जो सेंसरी नर्व के फंक्शन देख लेते हैं। सेंसरी नर्व कौन कौन सी नर्व, सेंसरी नर्व मैंने बताया था, लिख सकते हैं आप। सेंसरी नर्व कौन सा बताया था भाई? सेंसरी नर्व बताया था एक नंबर, दो नंबर, आठ नंबर, मतलब एक सौ अट्ठाईस बताया था। तो सेंसरी नर्व का जो फंक्शन होता है ये देखिए, ये फील एंड टच के लिए जिम्मेदार होती हैं, फील एहसास कराती हैं और टच में काम करती हैं। हियर सुनने में काम करती हैं, सुनने में मैंने बताया था कौन सी ट्रोकेलियर होती हैं, हियरिंग वाली होती हैं। सुनने में कौन सी काम करती हैं भाई?
आकुलोमीटर होती हैं, ट्रोकेलियर होती हैं, ट्रोकेलियर आँख देखने उखने में काम करती हैं। हियर ट्राइजेमिनल हो गया, एब्डुसेंस हो गया, फेशियल हो गया, auditory, auditory nerves, auditory nerve जो होती हैं, ऑडिटरी वाली जो वेस्टिबुलर कॉक्लियर होती हैं, वही तो बैलेंस और हियरिंग में काम करती हैं ना, वो आगे देख लेंगे। फिर उसके बाद सी देखने में भी हेल्प करती हैं सेंसरी नर्व, हाँ देखने में भी हेल्प करती हैं। आप कौन सी थी, optic nerve जो थी। फिर उसके बाद स्मेल सूंघने में ऑल्फैक्टरी नर्व हो गया, टेस्ट लेने में जो जीभ के मोमेंट में हाइपोग्लोसल जो नर्व हैं, तो ये सब नर्व हैं, ये अलग अलग इनके फंक्शन हैं सेंसरी नर्व के। नेक्स्ट ये देखिए Cranial Nerve इधर दिए गए हैं भाई, यहाँ नंबर दिए गए हैं, नेम दिए गए हैं, कौन सा Cranial Nerve, यहाँ पे कंपोजिशन दिया गया है कि कौन सा Cranial Nerve कौन सा होता है, सेंसरी मोटर या फिर कौन सा मिक्स्ड होती हैं। यहाँ पे दिया गया है किस नर्व का क्या काम होता है, ओल्फैक्शन मतलब स्मेल में। ये देखिए ऑल्फैक्टरी, ऑल्फैक्टरी नर्व जो है वो सेंसरी नर्व है। सेंसरी नर्व मैंने बताया था ना 128, यहीं पे आप टोटल ऐसे अगर ऊपर लिख लीजिए अपने कॉपी में 128 लिख लीजिए, अभी तुरंत आप तुरंत पकड़ पाएंगे। 128 लिख लीजिए, फिर उसके बाद तीन सौ छियालीस बटे ग्यारह बारह लिख लीजिए, तीन सौ छियालीस बटे ग्यारह बारह लिख लीजिए, पसंद लिख लीजिए पाँच सात नौ दस। अब यहाँ तो तुरंत आप पकड़ते चले जाएंगे ना। ये हो गया सेंसरी हो गया, ये हो गया मोटर हो गया, ये हो गया, ये पसंद वाला क्या है, पसंद वाला मिक्स्ड है, पसंद जो आता है वो मिक्स्ड में आता है भाई, ऐसे याद कर लीजिए जो पसंद वाली है वो मिक्स्ड वाली है। पसंद आते हैं मिक्स्ड में आते हैं, एक तो पसंद आते नहीं है ना हम लोगों को, मिक्स्ड वाले आते हैं पसंद, तो ये आप लिख लेंगे। अब यहाँ पे देखिए भाई ऑल्फैक्टरी जो है ऑल्फैक्शन स्मेल के लिए होती है, ऑप्टिक किसके लिए होती है, विजन मतलब देखने के लिए होती है। और ये ऑप्टिक वो 128 था ही, 128, तो एक नंबर एक सौ अट्ठाईस, वन टू एट, एक टू और एट, ये है सेंसरी। तो ये देखिए सेंसरी हो गया। ऑक्यूलोमोटर का काम क्या है, नर्व मसल्स, ये serves muscles of the eye, eye को नर्व इम्पल्स प्रोवाइड करती हैं। यहाँ देखिए ट्रोकेलियर हो गया, ये मोटर और सेंसरी ये मतलब मिक्स्ड होती हैं। ये ट्रोकेलियर का काम क्या करती हैं, serves the superior oblique eye muscles को ये वर्क फंक्शन में काम करती हैं। ट्राइजेमिनल ये आपका इंपॉर्टेंट है, ट्राइजेमिनल इतना तो याद होना ही चाहिए कि ट्राइजेमिनल कित कौन सी वाली हैं, पाँच नंबर होती हैं और ये मिक्स्ड नर्व होती हैं। सेंसरी फ्रॉम फेस और mouth, motor to muscles, mastication मतलब जो च्यूइंग करते हैं, कोई चीज़ हम लोग चबाते हैं तब ये trochalear nerve काम करती है। तो trochalear nerve एकदम रटा होना चाहिए कि trochalear nerve जो ये trigeminal nerve होती हैं ये क्या करती हैं, तो trigeminal nerve भाई होती हैं, ये मेन सेंसरी नर्व होती हैं। मोटर तो वैसे तो मोटर नर्व हैं, दोनों काम करती हैं, लेकिन इनका ने अगर पूछा जाए तो मेन इनका सेंसरी नर्व होती हैं। एक क्वेश्चन यहीं पे पूछा जाता है कि ये जो ट्राइजेमिनल होती है ना, ट्राइजेमिनल पूछा जाता है कि ये लार्जेस्ट होती है भाई, लार्जेस्ट अगर पूछा जाए Cranial Nerve कौन सी है ह्यूमन में, ह्यूमन्स में कौन सी नर्व है जो लार्जेस्ट है। लार्जेस्ट मतलब होता है बड़ी होती है, बड़ी मतलब कि उसका आकार पूरा होल लिया जाता है। लॉन्गेस्ट एक पूछता है, एक लार्जेस्ट पूछता है, L O N G E S T, longest cranial nerve पूछा जाता है। लॉन्गेस्ट का मतलब ऊंचाई के हिसाब से देखते हैं, लॉन्गेस्ट का मतलब होता है लंबी कितनी है, तो ये चीज़ हो जाता है लॉन्गेस्ट और लार्जेस्ट। तो ये लॉन्गेस्ट मतलब लंबी, मतलब ऊंचाई वाली देखती हैं। तो ये सब चीज़ें अच्छे से करेंगे हम लोग, लॉन्गेस्ट और लार्जेस्ट। अगर लॉन्गेस्ट यहीं पे पूछा जाएगा तो आप कौन सी नर्व लगाएंगे, vagus nerve लगाएंगे। अभी आगे चलेंगे, ये देखिए ट्राइजेमिनल हो गया। एब्ड्यूसेंस का काम क्या है, ये लेटरल जो रेक्टस आई मसल्स होती हैं उनका काम करती है। और facial nerve जो होती हैं सेवन्थ नंबर की होती हैं, ये फेस पे काम करेंगी, फेस एक्सप्रेशन में। और वेस्टिबुलर ये देखिए आठ नंबर पे वेस्टिबुलर वाली है। अब ये आठ नंबर देख लेंगे, आठ नंबर वेस्टिबुलर हैं जो ये बैलेंस और हियरिंग में, इक्विलिब्रियम एंड हियरिंग। इक्विलिब्रियम का मतलब जो बॉडी का वो होता है ना, बैलेंस बनाने में हेल्प करेंगे। तो आप वेस्टिबुलर को ऐसे लिख सकते हैं, दो कामा बना के, ये इनका फंक्शन होता है, बॉडी का बैलेंस करेंगे, नहीं तो आप चल चलेंगे ना गिर जाएंगे। बैलेंस को मेंटेन करती हैं और हियरिंग में सुनने भी में भी मदद करती हैं। तो बैलेंस और हियरिंग में ये दोनों का हेल्प होता है। फिर उसके बाद आएंगे इलेवेंथ नंबर पे ग्लोसोफेरेंजियल। ग्लोसोफेरेंजियल Cranial Nerve जो होती हैं ये मोटर नर्व और मिक्स्ड नर्व काम करती हैं, मतलब मिक्स्ड नर्व होती हैं, मोटर और सेंसरी का दोनों का काम करती हैं। ग्लोसोफेरेंजियल जैसे ही आपको आए तैसे आपको तुरंत क्या याद आ जाना चाहिए, ग्लोसोफेरेंजियल मतलब ये टंग के मूवमेंट में काम करेंगे। Sensory the pharynx throat swallowing posterior third tongue, tongue means जीभ होता है, जीभ के मूवमेंट में वर्क कौन सी Cranial Nerve हेल्प करती हैं, तो ग्लोसोफेरेंजियल। फिर ये देखिए लास्ट जो, लास्ट नहीं मतलब टेंथ नंबर, आपका टेंथ नंबर पे जो vagus nerve होती हैं, क्वेश्चन पूछा जाता है कि vagus nerve कौन सी नर्व होती हैं जो लॉन्गेस्ट होती हैं, L O N G E S T, longest cranial nerve कौन सी होती हैं, तो vagus nerve होती हैं। अच्छे से रट लीजिएगा। vagus nerve का फंक्शन क्या होता है, ये ये क्या करती हैं, ये भाई हेड वर्ड को मूवमेंट में हेल्प करती हैं। लैरिंग्स हो गया, हार्ट हो गया, स्टमक और लंग्स हो गया, डायफ्राम हो गया, इनका जो ब्रांच होता है काफ़ी ज़्यादा होता है, तो उसमें हेल्प करती हैं vagus nerve. कहते नहीं हैं भाई vagus nerve स्टिमुलेट कर रही हैं, ज़्यादातर पेट में गैस बन रहा है, तो ये स्टमक में भी काम करती हैं ना, हार्ट के मसल्स में वर्क करती हैं, जो एब्डोमिनल कैविटी हो गया, लंग्स हो गया, स्टमक हो गया, यहाँ पर भी ये लेके जाती हैं। नेक्स्ट ये देखिए एसेसरी, एसेसरी हो गया, एसेसरी एसेसरी नर्व भी हैं जो हेड की मूवमेंट में ये भी हेल्प करती हैं, कंट्रोल करती हैं मसल्स को, हेड और नेक को, शोल्डर को मूवमेंट कराने में हेल्प करती हैं। ये जो होती हैं स्पाइनल एसेसरी, ये serve muscles to that head की, नेक की एंड शोल्डर की। फिर उसके बाद लास्ट वाला हाइपोग्लोसल, हाइपोग्लोसल देख लीजिएगा, ये serve muscles of the tongue, tongue की मसल्स को मूवमेंट के में hypoglossal nerve यूज की, hypoglossal nerve यूज होती है। तो इतने इसके फंक्शन हैं, काफ़ी क्वेश्चन हम लोग करा भी दिए हैं, अच्छे से देख लीजिएगा।
एक क्वेश्चन और पूछता है कि मोमेंट ऑफ आई बॉल, जो आँख होता है उसके मोमेंट में कौन सी हेल्प करती है, तो ऑक्यूलोमोटर आप लोग अच्छे से लिख लीजिएगा, ये थर्ड नंबर वाली ऑक्यूलोमोटर जो आँख के मोमेंट में हेल्प करती हैं। तो ये सब क्वेश्चन हो गए। और Cranial Nerve से कोई क्वेश्चन आप लोग देखिए, क्वेश्चन लगाने की कोशिश करिए, एक भी क्वेश्चन नहीं ऐसा होना चाहिए कि आपसे सॉल्व ना हो, सभी क्वेश्चन सॉल्व होने चाहिए। मानव शरीर में कपाल तंत्रिका के कितने जोड़े होते हैं, Cranial Nerve कितनी जोड़ी होती है, आप, आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएंगे। नेक्स्ट ये देखिए, यहाँ पे चीज़ें लिखी गई हैं, कुछ चीज़ें लिखी गई हैं, तो ये आप पढ़ लेंगे। यहाँ पे देखिए, वह तंत्रिका जिसमें संवेदित तंतु होते हैं जो सुनने में शामिल होते हैं, तो कौन सी नर्व है जो सुनने में शामिल होती है, कपाल तंत्रिका सेकंड या थर्ड या फाइव नंबर या फिर एट नंबर या फिर नाइन्थ नंबर, तो सुनने में कौन सी हेल्प करती है आपको ये बताना है। हियरिंग वाली आपको बताना है, सुनने में कौन सी हेल्प करती है, हियरिंग वाली। ऑडिटरी नंबर बताना है, तो वो तो आठ नंबर वाली ही थी ना, ऑडिटरी आठ नंबर वाली। ये देखिए आठ नंबर वाली यहाँ पे लगा भी है कि आठ नंबर वाली कौन सी नर्व होती है, नाम आप इसमें लिख सकते हैं आठ नंबर कमेंट बॉक्स में। कमेंट बॉक्स में लिखने में आपको प्रॉब्लम होती है ना, क्योंकि आपकी जो हाथ हैं, उंगलियां हैं बहुत नाजुक है ना, टूट जाएंगी, क्योंकि बोला जाता है वीडियो में लिखने में बहुत प्रॉब्लम होती है आप लोग को। मुझे प्रॉब्लम नहीं हो रही पढ़ाने में, मेहनत कर रहा हूँ, लेकिन आपको प्रॉब्लम हो रही है क्योंकि सिलेक्शन आपको लेना है ना, इसीलिए। ये देखिए लॉन्गेस्ट Cranial Nerve, यहाँ पे लार्जेस्ट की बात नहीं कर रहा है, यहाँ पे लॉन्गेस्ट की बात कर रहा है। तो लॉन्गेस्ट में यहाँ पे देखिए ट्राइजेमिनल भी दे दिया। काफ़ी स्टूडेंट ये क्वेश्चन अगर आ गया ना तो इतने स्टूडेंट ये क्वेश्चन गलत करते हैं, लगता है कि मतलब कि भरमार हो गई क्वेश्चन गलत करने की, और वो ट्राइजेमिनल लगा के आएंगे, इतना कॉन्फिडेंस रहेंगे कि ट्राइजेमिनल सही ही है। अगर कहीं वैगस आप मतलब हो गया कि वैगस सही है तो वो चैलेंज करेंगे, कहेंगे ऐसा कैसे हो गया, तो हो जाता है भाई, गलतियाँ छोटी छोटी इसी को तो बोलते हैं, कॉन्सेप्ट ना क्लियर होना और अपने आप को कॉन्फिडेंस में रखना। तो लॉन्गेस्ट पूछेगा तो आप वैगस लगाएंगे, सी ऑप्शन आप करेक्ट करेंगे। vagus nerve कौन सी नर्व होती है, वो आपकी टेंथ नंबर वाली होती है, लॉन्गेस्ट वाली, लंबी वाली होती है। नेक्स्ट ये देखिए लार्जेस्ट क्रेनियल, यहाँ पे देखिए अब यहाँ पे लार्जेस्ट आ गया, मैंने दोनों क्वेश्चन सेलेक्ट किया था, लार्जेस्ट में भी वैगस और ट्राइजेमिनल, यहाँ पे आप ट्राइजेमिनल लगाएंगे क्योंकि यहाँ पे लार्जेस्ट पूछ रही है, कौन सी सबसे बड़ी है ये पूछा जा रहा है, तो बड़ी वाली ये है, कौन सी है, ट्राइजेमिनल है। ट्राइजेमिनल अगर पूछा जाता है लार्जेस्ट है तो यही है। नेक्स्ट में नेक्स्ट क्वेश्चन ये देखिए, number of pairs of cranial nerve in human, कितनी Cranial Nerve ह्यूमंस में होती है, कितनी Cranial Nerve पेयर्स में पूछ रहा है, नंबर्स में नहीं पूछ रहा, पेयर्स में। तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके सब लोग बताएंगे। ये भी आप अगर इस ये भी कमेंट करेंगे। Which of the following are mixed nerve, कौन सी नर्व जो मिक्स्ड नर्व होती है, तो आप मैंने तो ट्रिक चिल्ला चिल्ला के बता दिया, शोर मचा मचा के बताया ना कि मिक्स्ड नर्व कौन सी होती है। तो कमेंट बॉक्स में आप कमेंट करेंगे, बताएंगे कौन सी मिक्स्ड नर्व है। First option, second option, third option, D option. काफ़ी स्टूडेंट डी ऑप्शन लगाएंगे, जो कि डी ऑप्शन लगाएंगे और फिर उसके बाद नाचेंगे भी कि सही किए हैं हम।
तो आप देखिएगा, लगाइएगा। लार्जेस्ट Cranial Nerve तो मैंने बता ही दिया, लार्जेस्ट कौन सी होती है भाई, लार्जेस्ट Cranial Nerve जो होती है वो ट्राइजेमिनल ही होती है, तो आप ये तो सही करेंगे। नेक्स्ट में हाँ एक क्वेश्चन और देखिए, which of the following transmit impulse from receptor to CNS, central nervous system, मतलब वो रिसेप्टर्स पेरीफेरी से सीएनएस तक कौन सी Cranial Nerve है ट्रांसमिट करती है, आपको बताना है। तो मैंने तो शुरू में ही बता दिया था कि उसका क्या नाम बोलेंगे, एफरेंट बोलेंगे कि इफरेंट बोलेंगे। ये देखिए रिसेप्टर से लेके जा रहा है सीएनएस, ब्रेन तक लेके जा रहा है, तो जो ब्रेन तक लेके जाता है उसको एफरेंट बोलते हैं। इफरेंट, इफरेंट ऐसे लिखा जाता है ना, E double F E R E N T, E double F E R E N T, efferent ऐसे याद कर लीजिए ना। इफरेंट का क्या होता है, एग्जिट, एग्जिट मतलब ई से ही आता है ना, ई का मतलब क्या होता है, बाहर निकलना, तो बाहर निकलेगा ब्रेन से जब लेके आता, अगर सी एन एस से रिसेप्टर जाता ना तब इफरेंट वाला लगाते हैं हम लोग। लेकिन ये तो कह रहा है कि ये रिसेप्टर से मतलब पेरीफेरी, आपका पैर आग में जल गया है और आप सी एन एस तक इम्पल्स जा रहा है, तो फिर आप एफेरेंट वाला लगाएंगे ना, एफेरेंट लगाएंगे। और एफेरेंट कौन सी होती है, सेंसरी नर्व होती है, एफेरेंट नर्व होती है। तो एफेरेंट देख लीजिए, इसमें ऑप्शन नंबर फर्स्ट ही तो है, तो ये आप एकदम करेक्ट लगाएंगे। इतने अच्छे से सब चीज़ें पढ़ाई गई है। वीडियो को लाइक करते रहिए और पढ़ते रहिए, मौज करते रहिए। कोई भी टॉपिक ऐसी बची नहीं है, बायोलॉजी हो गया, केमिस्ट्री हो गया, नर्सिंग एप्टीट्यूड हो गया, कि कोई टॉपिक पढ़ाया ना गया हो। Physics, chemistry, biology, nursing aptitude hundred percent syllabus cover है। एक सौ साठ क्वेश्चन कम से कम होने चाहिए अगर आप अच्छे से पढ़ाई किए होंगे, सब चीज़ मैनेज किए होंगे और अच्छे से तैयारी किए होंगे। seat in NEET channel से जितनी प्रीवियस वीडियो बताई गई है, अगर आप जाके प्लेलिस्ट से किए होंगे तो मज़ा भी आया होगा और सब कुछ एक्यूरेट आपको समझ में चीज़ें आई होंगी। अभी भी इतने अच्छे से पढ़ाने पे नहीं समझ में आ रही है तो आप दस बार बीस बार इस वीडियो को ज़रूर देखें जब तक समझ में ना जाए। नहीं समझ में अभी भी आ रही है तो फिर समझाना काफ़ी मुश्किल है। तो चलिए अच्छे से देखते रहिए और पढ़ते रहिए। Thank you.